आज हम matar ki kachori बनाएंगे जो कि एकदम खस्ता kachori बनके तैयार होती है। matar ki kachori विंटर में स्पेशली बनाई जाती है। इसको बनाना बहुत ही आसान है। इसके लिए हमें सबसे पहले चाहिए फ्रेश मटर और धनिया, हरी मिर्च और अदरक। मैंने यहाँ पर 250 ग्राम मटर को लिया है। मैंने इसको छील के दाने निकाल के 250 ग्राम लिए हैं। अब इनको हम मिक्सर जार में डाल देंगे और धनिया और हरी मिर्च, अदरक को भी ऐड कर देंगे। इसको हमें मिक्सर जार में दरदरा पीसना है, एकदम स्मूथ पेस्ट नहीं बनाना है। आप देख सकते हैं हमें इसको इतना दरदरा रखना है। अब एक पैन लेंगे, उसमें 2 चम्मच हम ऑयल डालेंगे या 2 tsp oil डालेंगे। इसमें हम हींग ऐड करेंगे और आधा चम्मच हम जीरा ऐड करेंगे, आधा चम्मच हम सौंफ ऐड करेंगे और 3 से 4 बड़े चम्मच हम बेसन लेंगे। नॉर्मल जो बेसन आता है वो लेंगे और इसको हमें अच्छे से भून लेना है या सेक लेना है। मैंने यहाँ पर ऑयल की क्वांटिटी कम रखी है, आप चाहें तो ज़्यादा करके भी भून सकते हैं या सेक सकते हैं। मैं कम ऑयल में ही उसको सेक लूँगी। इसे हमें स्लो गैस पर ही अच्छे से भून लेना है। ये अच्छे से भून जाएगा तो इसका कलर चेंज हो जाएगा। आप देख सकते हैं ये भून के हमारा बेसन तैयार होने वाला है। ये अच्छे से भून जाए उसके बाद हम पिसी हुई मटर को ऐड करेंगे। जो हमने पेस्ट बना के रखा था दरदरा, उसको ऐड करेंगे। इसको ऐड करके हमें अच्छे से इसको भून लेना है। जब तक इसका दाना दाना अच्छे से अलग ना हो जाए तब तक हम मटर को अच्छे से भून लेंगे। इसको हमें स्लो गैस पर ही भूनना है। 5 से 8 मिनट के बाद आपको पता चलेगा कि इसका दाना दाना अच्छे से खिल गया है। हमें उस स्टेज तक इसको भून लेना है। ये अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें हम खड़ा धनिया दरदरा ऐड करेंगे, आधा चम्मच या 1 चम्मच। आधा चम्मच हम काला नमक ऐड करेंगे, आधा चम्मच हम गरम मसाला ऐड करेंगे और आधा चम्मच हम नॉर्मल सॉल्ट या नमक ऐड करेंगे और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आपको यदि spicy कम लगे तो आप इसमें आधा चम्मच रेड चिली पाउडर ऐड कर दीजिए, जो मैंने ऐड कर दिया है। अब ये मसाला हमारा अच्छे से तैयार हो चुका है।
आप देख सकते हैं इसका अच्छे से बॉल बन रहा है। अब इस मटर की स्टफिंग को हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तब तक हम आटा लगा लेते हैं। मैंने यहाँ पर 1.5 कप मैदा लिया है। इसमें 1 चम्मच हम नमक डालेंगे और 2 चम्मच हम पिघला हुआ घी डालेंगे और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से घी और नमक मिक्स हो जाए मैदे में, उसके बाद हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे और एक स्मूथ सा डो बना लेंगे। ना ज़्यादा टाइट रखेंगे आटे को, ना ज़्यादा सॉफ्ट रखेंगे। आटे को हम ढक के 20 से 25 मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देंगे ढककर। अब मैंने यहाँ पर हरी चटनी के लिए 1 कप से ज़्यादा धनिया लिया है, पुदीना लिया है, हरी मिर्च है और अदरक है। मैंने हरी मिर्च 2 ली है और 1 इंच अदरक का है। 1 चम्मच हम नमक डालेंगे, 1 चम्मच हम जीरा डालेंगे और आधा चम्मच से 1 चम्मच तक हम लेमन जूस या नींबू का रस डालेंगे और थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और हम हरी चटनी बना लेंगे। आप देख सकते हैं धनिए पुदीने की हरी चटनी हमारी बनके तैयार हो चुकी है। हमें इसको इतना थिक रखना है। अब हम अमचूर की चटनी बना लेते हैं, जो कि खट्टी मीठी चटनी बनके हमारी तैयार होगी। ये ड्राई अमचूर लिया है मैंने, 200 ग्राम मैंने अमचूर लिया है। ये ड्राई अमचूर है। इसको हम कुकर में डाल देंगे और अच्छे से धो के इसको 2 से 3 विसल तक हम पका लेंगे। 2 से 3 विसल आ जाए उसके बाद अमचूर ऐसा सॉफ्ट हो जाएगा, आप देख सकते हैं। उसके बाद हम इसका एक्स्ट्रा पानी जो है वो निकाल देंगे, जिससे कि इसकी ज़्यादा खट्टापन निकल जाएगा। अमचूर बहुत ही खट्टा होता है। अब इसमें हम 250 ग्राम गुड़ डालेंगे और इसको एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे और इसको हम छन्नी से छान लेंगे। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे 1 कप और इसको इसमें मिक्स कर देंगे। एकदम गाढ़ी चटनी हमारी बनके तैयार होगी। अब इसको हम गैस पर रखेंगे और स्लो गैस पर हम इसको बनने देंगे। इसको ऐसा बॉईल करने से हमारी चटनी की लाइफ बढ़ जाएगी। अब इसमें मैं 1/4 कप कटा हुआ खारक डालूंगी। इसको डालने से चटनी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। इसको अच्छे से हमें बॉईल होने देना है।
ये चटनी अच्छे से बॉईल हो जाए उसके बाद हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। इस चटनी को आप 6 महीने के लिए फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं, फ्रीज़र में। आप देख सकते हैं खारक अच्छे से पक चुकी है इसमें। इसके बाद हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। आप खारक ना डालना चाहें तो ना भी डालें। इसके बाद यहाँ पर आधा चम्मच काला नमक डालूंगी, आधा चम्मच जीरा पाउडर डालूंगी, 1/4 स्पून रेड चिल्ली पाउडर डालेंगे और 1/4 स्पून हम यहाँ पर सौंठ का पाउडर डालेंगे और इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। और एक बड़ा चम्मच हम मगध तरी के बीज डालेंगे। ये हमारी चटनी बनके तैयार हो चुकी है। अब उसे हम ठंडा कर लेंगे। मटर की स्टफिंग भी हमारी ठंडी हो चुकी है। अब इसके हम बॉल बना लेंगे। आप देख सकते हैं इसके मीडियम साइज़ के मैंने बॉल बना लिए हैं। आपको जो साइज़ की kachori बनानी है आप उस हिसाब से इसके बॉल बना लीजिए। अब आटे को अच्छे से मसल के हम उसमें से लोई काट लेंगे और अच्छे से रोल करके हम हाथों की मदद से ही इसको स्टफ करेंगे। हमें ऐसे लोई को फैला लेना है हाथों की मदद से और सेंटर में हम स्टफिंग को रखेंगे और लोई को ऐसे उल्टा करके हाथों की मदद से खींचेंगे। मैदा है, आसानी से ये खिंच जाएगा। और इसको ऐसे ऐसे गोल घुमाते हुए हमें एक नोट सा या गठान सी बनानी है, जिससे कि हमारी स्टफिंग अच्छे से अंदर सेट हो जाएगी और बिल्कुल भी हमारी kachori नहीं फटेगी। इसको हमें ऐसे घुमाते हुए एक्स्ट्रा आटे को निकाल देना है और बॉल को एकदम स्मूथ करके हम प्रेस करेंगे। इसको हमें सेंटर से ऐसे दबा के प्रेस करना है, जिससे कि मसाला इक्वली चारों तरफ आए। इसको हमें ऐसे अंगूठे की मदद से सेप देना है। हथेली पे रख के अंगूठे की मदद से सेप देंगे, हमारी सारी kachori बहुत ही अच्छे से फूलेगी और इक्वली मसाला सब जगह पे स्प्रेड होगा। ऐसे ही मैं दूसरी kachori भी आपको बनाना बताती हूँ।
बीच में ऐसे रख के आटे को नीचे की साइड खींचेंगे तो ये अच्छे से पकड़ लेगा। और इसको ऐसे घुमाते हुए हमें नोट बनानी है या गठान बनानी है। इसका एक्स्ट्रा आटा हम ऐसे ट्विस्ट करके निकाल देंगे। आटा हमारा इतना ही स्मूथ होना चाहिए, यदि ज़्यादा टाइट आटा हुआ तो kachori हमारी फट जाएगी और सॉफ्ट हुआ तो kachori हमारी खस्ता नहीं बनेगी। ऐसे ही हमें इक्वली चारों तरफ से प्रेस कर लेना है, जिससे कि सारी kachori अच्छे से फूलेगी और क्रिस्पी बनेगी। मैंने सारी kachori को तैयार कर लिया है। अब एक कढ़ाई में तेल डालेंगे और इसको गरम कर लेंगे, पर हमें उतना ही तेल गरम करना है, ज़्यादा तेज तेल गरम ना हो, नहीं तो हमारी kachori में बबल आ जाएंगे। आप देख सकते हैं मैं kachori डालने पे तुरंत ऊपर नहीं आ रही है, मतलब हमारा नॉर्मल गरम ऑयल है तेल, नहीं तो वो तुरंत ही ऊपर आ जाएगी और अंदर से कच्ची रहेगी और ऊपर से बबल बबल से बन जाएंगे उसमें। बिल्कुल हमें स्लो गैस पर ही करना है इसको, हमें भी इसमें बिल्कुल भी नहीं हिलाना है। जैसे जैसे वो अपने आप से फ्लोट करके ऊपर आएगी वैसे ही वो अपने आप से ही फूल जाएगी। हम kachori को बेलन की मदद से ऊपर नीचे कर लेंगे, जिससे कि वो चारों तरफ से अच्छे से सिक जाए और बीच में जो kachori है वो भी अच्छे से फूल के रेडी हो जाएगी। आप देख सकते हैं हमको ऐसे बेलन की मदद से कर लेना है। गैस की फ्लेम को हमें स्लो ही रखना है। जो kachori यदि नहीं फूली है उसको बेलन की मदद से ऐसे ऊपर नीचे करेंगे तो सारी kachori हमारी अच्छे से फूल जाएगी। अब देख सकते हैं ये अच्छे से एक साइड से सिक चुकी है। अब इसको हम पलट लेंगे। पलटने के बाद हम गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे 2 मिनट के लिए। उसके बाद हम गैस बंद ही कर देंगे। ये kachori अपने आप से ही दूसरी साइड से भी रेड हो जाएगी। जैसे ही वो रेड हो जाए वैसे ही हम उसको निकाल लेंगे।
मैंने गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है। अब आप देख सकते हैं ये अच्छे से दूसरी साइड से भी हो गई है। इसको मैं बाहर निकाल दूंगी। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी खस्ता kachori बनके हमारी तैयार हुई है। इसमें बिल्कुल भी ऑयल एब्जॉर्ब नहीं हुआ है, एकदम क्रिस्पी खस्ता kachori बनी है। अब ऐसे ही मैं दूसरी kachori को भी तल लूँगी। ये kachori भी हमारी अच्छे से फूल के तैयार हो चुकी है। अब इसको भी मैं निकाल लूँगी। आप इसको हरी चटनी के साथ या खट्टी मीठी अमचूर की चटनी के साथ खाएंगे, बहुत ही टेस्टी लगेगी। मैं आपको बीच में से भी कट करके दिखाती हूँ। एकदम क्रिस्पी खस्ता बनी है। नाइफ की मदद से कट करने पे एकदम शार्प कट हुई है। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी बनके तैयार हुई है। स्टफिंग भी इक्वली स्प्रेड हुई है। आप इस kachori को चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। मैं आपको एक kachori को सर्व करके बताती हूँ कि आप chaat के स्टाइल में कैसे सर्व कर सकते हैं। हम पहले हरी चटनी डालेंगे, फिर हम खट्टी मीठी अमचूर की चटनी डालेंगे, दही डालेंगे। दही को मैंने स्मूथ कर लिया है, इसको डाल के ऐसे ही सेम प्रोसेस हम रिपीट करेंगे। इसके बाद हम इसमें सेव डालेंगे और बूंदी डालेंगे और ऊपर से अनार के दाने डालेंगे और थोड़ा सा हम कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी kachori हमारी बनके तैयार हुई है। आप इस रेसिपी को ज़रूर से घर पे बनाएं और हमें बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। यदि चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you for watching and supporting.